नमस्कार दोस्तों, मैं फिर हाजिर हुई हूँ आपके लिए एक नया वीडियो लेकर। तो दोस्तों, आज के वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं मॉडर्न हिस्ट्री MCQs from spectrum. जी हाँ दोस्तों, हम आधुनिक भारत के इतिहास के एमसीक्यूज आज डिस्कस करेंगे। कौन सी बुक के बुक से? स्पेक्ट्रम बुक से, जो कि बेस्ट बुक मानी गई है UPSC सीएससी प्रीलिम्स के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं कुछ आपको इन्फॉर्मेशन दे देना चाहती हूँ कि अगर आपको UPSC के सिलेबस को समझने में दिक्कत आती है तो मैंने detailed topic wise syllabus mains का GS वन से लेकर GS फोर तक तैयार कर लिया है। अगर आपको ये चाहिए तो मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ये आपको मिल जाएगा। आप इस दिए गए नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, केवल एनी बेसेंट और सरोजनी नायडू स्वतंत्रता से पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली महिलाएं थीं। दूसरा कथन है, कलकत्ता अधिवेशन 1911 में पहली बार राष्ट्रगीत वंदे मातरम गाया गया। ये दो कथन आपको दिए गए हैं, आपको बताना है उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है। पहला ऑप्शन है केवल एक, बी केवल दो, सी दोनों एक और दो, डी ना तो एक और ना ही दो। क्वेश्चन बहुत अच्छा है। इस क्वेश्चन को जो मैं रखती हूँ वो रखती हूँ मीडियम कैटेगरी का क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट, ठीक है, sorry very important, very important category का ये क्वेश्चन है। ओके, तो ध्यान से इसका जवाब दे दीजिएगा। चलिए देखते हैं आखिर इसका आंसर क्या है। तो देखिए पहला कथन है केवल एनी बेसेंट और सरोजनी नायडू, दो महिलाओं के नाम दिए गए हैं, एनी बेसेंट और सरोजनी नायडू स्वतंत्रता से पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली महिलाएं थी। ये कथन क्या है? बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि इनके साथ साथ एक महिला और थी जिनका नाम था नेली सेन गुप्ता। ठीक है, नेली सेन गुप्ता, जिन्होंने स्वतंत्रता से पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। कौन सा? 1933 में। मतलब कब? 1933 में। सरोजनी नायडू ने कब? 1925 में। और एनी बेसेंट ने कब?
1917 में, ठीक है? तो पहला कथन तो आपका क्या है? बिल्कुल गलत है। दूसरा कथन देखिए, कलकत्ता अधिवेशन 1911 में पहली बार राष्ट्रगीत वंदे मातरम गाया गया। इसके बारे में तो आपको इन्फॉर्मेशन होगी, कुछ लोगों को इन्फॉर्मेशन होगी, कुछ को नहीं होगी। तो ये कथन क्या है? बिल्कुल गलत है। क्यों? इसलिए क्योंकि पहली बार राष्ट्रगीत वंदे मातरम कलकत्ता अधिवेशन में कब गाया गया था? कब गाया गया था? 1896 में गाया गया था। कब गाया गया था? 1896 में गाया गया था और 1911 में। कब? 1911 में ही कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार क्या गाया गया था? राष्ट्रगान गाया गया था। ठीक है, क्या गाया गया था? राष्ट्रगान गाया गया था। इसलिए दूसरा कथन भी क्या है? बिल्कुल गलत है। तो जो इसका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ना तो एक और ना ही दो, मतलब D is the correct answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, भगत सिंह, आजाद और राजगुरु ने सैंडर्स की गोली मारकर हत्या कर दी। दूसरा कथन है, उधम सिंह ने 1909 में ब्रिटिश अधिकारी कर्जन वाइली की हत्या कर दी। आपको बताना है उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, दोनों एक और दो, ना तो एक और ना ही दो। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को जो की जो कैटेगरी है वो है मीडियम कैटेगरी का क्वेश्चन और वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, मीडियम कैटेगरी और वेरी इंपॉर्टेंट कैटेगरी का ये क्वेश्चन है, तो ध्यान से इसका जवाब दीजिएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं। देखिए पहला कथन ध्यान से देखिए, भगत सिंह, आजाद और राजगुरु ने सैंडर्स की गोली मारकर हत्या कर दी थी। ये कथन क्या है आपका? बिल्कुल सही है। क्यों? देखिए, साइमन कमीशन के विरोध में, साइमन कमीशन के विरोध में जो जुलूस निकला था उस पर क्या लाठी चार्ज कर दिया गया था, जिसमें क्या हो गई थी, लाला लाजपत राय की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। लाजपत राय की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। तो भगत सिंह, आजाद और राजगुरु ने लाहौर में हुए लाठीचार्ज के लिए जिम्मेदार जो पुलिस अधिकारी थे, जिनका नाम था क्या, सैंडर्स, उसकी क्या गोली मारकर हत्या कर दी थी। इसलिए जो पहला कथन है वो तो क्या है आपका, बिल्कुल सही है। ओके, अब बोल रहा है उधम सिंह ने 1909 में ब्रिटिश अधिकारी कर्जन वाइली की हत्या कर दी थी। तो जो ये कथन है ये क्या बिल्कुल गलत है, क्योंकि उधम सिंह ने, जो उधम सिंह थे उन्होंने जलियांवाला बाग, जलिया जलिया वाला बाग जो हत्याकांड था उसके समय पंजाब के जो गवर्नर जनरल रहे थे, कौन? जनरल ओ डायर, या कह सकते हैं माइकल ओ डायर। इनकी क्या लंदन में जाकर, कहां पर? लंदन में जाकर गोली मारकर हत्या कर दी थी। ठीक है, अब बात आती है जो ब्रिटिश अधिकारी कर्जन वाइली थे, इनकी हत्या किसने की थी? एक बार मैं इसको इरेज कर देती हूँ। अब जो ब्रिटिश अधिकारी कर्जन वाइली थे, इनकी हत्या किसने की थी? तो 1909 में, कब? 1909 में मदन लाल, कौन? मदन लाल ढींगरा। मदन लाल ढींगरा ने विलियम हट कर्जन वाइली, इनका जो पूरा नाम था वो था विलियम हट, आगे क्या, कर्जन वाइली की क्या कर दी थी? हत्या कर दी थी। इसलिए जो दूसरा कथन है वो क्या है? गलत है। पहला कथन सही है, मतलब जो इसका आंसर हो गया वो हो गया केवल एक, मतलब A is the correct answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, देसाई लियाकत समझौता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन देखते हैं। पहला कथन है, इसमें कांग्रेस और लीग द्वारा केंद्रीय विधायिका में समान संख्या में संघ सदस्यों को नामित करने की सिफारिश की। दूसरा कथन है, अल्पसंख्यकों के लिए 40% आरक्षित सीटों की सिफारिश। ठीक है, तो आपको बताना है उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है, किसको लेकर? देसाई लियाकत समझौते के संदर्भ में। ठीक है, ऑप्शंस देखते हैं, केवल एक, केवल दो, दोनों एक और दो, ना तो एक और ना ही दो। इस क्वेश्चन को जो मैं रखती हूँ वो रखती हूँ टफ कैटेगरी का क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट। ठीक है, टफ कैटेगरी का क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट कैटेगरी का इस, इस क्वेश्चन को मैं रखती हूँ, तो ध्यान से इसका जवाब दीजिएगा। ओके, चलिए देखते हैं आखिर इसका आंसर क्या है। इसको मैं इरेज कर देती हूँ। चलिए देखते हैं कि देसाई लियाकत समझौते के संदर्भ में कांग्रेस और लीग द्वारा केंद्रीय विधायिका में समान संख्या में संघ सदस्यों को नामित करने की क्या की गई थी? सिफारिश की गई थी। तो ये क्या बिल्कुल सही है। क्यों? देखिए, केंद्रीय विधानसभा में कांग्रेस पार्टी की जो नेता थे, कौन? भूला भाई देसाई। कौन? भूला भाई देसाई तथा विधानसभा में जो मुस्लिम लीग के जो उपनेता थे, क्या नाम था उनका?
लियाकत अली खान। ठीक है, लियाकत अली खान के बीच क्या हुई? एक वार्ता हुई। तो दोनों नेताओं ने केंद्र में अंतरिम सरकार, क्या? अंतरिम सरकार के गठन के प्रस्ताव की तैयारी की, जिसमें क्या कुछ मुख्य बिंदु क्या थे, निम्नलिखित थे। तो पहला तो क्या था, बिल्कुल सही है, जो ये कथन दिया हुआ है ये क्या बिल्कुल सही है। पर जो दूसरा कथन है, इन बिंदुओं के अनुसार जो अल्पसंख्यक थे, विशेषकर जो अनुसूचित जाति और जिसमें सिखों का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व था, उसमें अल्पसंख्यकों के लिए 40 प्रतिशत नहीं 20 प्रतिशत, कितनी? 20 प्रतिशत सीटों की क्या थी, जो सिफारिश की गई थी। ठीक है, 20 प्रतिशत सीटों की सिफारिश की गई थी, इसलिए जो दूसरा कथन है वो क्या है, बिल्कुल गलत है। ओके, एक बिंदु और था जिसमें क्या था कि सरकार का गठन करना जो उस समय भारतीय शासन अधिनियम 1935 के ढांचे पर क्या करे, काम करे। ठीक है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के ढांचे के अनुसार क्या काम करे। पर क्या हुआ, जो ये बिंदु थे इन पर क्या कांग्रेस और जो लियाकत अली खान के बीच वार्ता हुई थी उन पर कोई समझौता हो नहीं पाया था। ठीक है, समझौता हो नहीं पाया था। ओके, तो इसमें जो आंसर हो गया आपका वो, वो क्या हो गया, केवल एक, मतलब A is the correct answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के संदर्भ में, 1935 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान सही है? पहला, प्रांतीय स्वायत्तता। दूसरा, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की इंडिया काउंसिल को समाप्त कर दिया गया। तीसरा, संघीय न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया। आपको बताना है कि कौन सा उत्तर सही है। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन, एक दो और तीन। ठीक है, ये है आपके ऑप्शंस। इस क्वेश्चन को जो मैं रखती हूँ वो रखती हूँ मीडियम कैटेगरी का क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट। ठीक है, मीडियम कैटेगरी का क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट। यहाँ पर मैं पहले ही आपको बता देती हूँ कि जो भारत सरकार अधिनियम है 1935 का, चाहे प्रीलिम्स हो या फिर मेंस, दोनों के लिए क्या बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से ये जो भारत सरकार अधिनियम है 1935 का, इसे पढ़िएगा। ओके, तो चलिए देखते हैं।
इसको मैं पहले इरेज कर देती हूँ जो अंडरलाइन हुई है। ठीक है, चलिए देखते हैं। साइमन कमीशन की सिफारिश तथा तीन गोलमेज सम्मेलन के आधार पर भारत सरकार अधिनियम क्या किया गया था? अधिनियमित किया गया था। क्या किया गया था? अधिनियमित किया गया था। किसका? साइमन कमीशन, साइमन कमीशन की सिफारिश और तीन जो गोलमेज सम्मेलन हुए थे, गोल मेज सम्मेलन हुए थे उनके आधार पर। ठीक है, अब इस अधिनियम में क्या कुछ प्रावधान थे जिसमें प्रांतीय स्वायत्तता तो था ही, तो पहला तो क्या है, बिल्कुल सही है। दूसरा, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की इंडिया काउंसिल को क्या कर दिया गया था, समाप्त कर दिया गया था, ये प्रावधान भी था, तो ये भी क्या बिल्कुल सही है। तीसरा, संघीय न्यायालय की स्थापना का क्या किया गया था, प्रावधान किया गया था, तो ये भी क्या बिल्कुल सही है कि जो अधिनियम ने जो मूल और अपीलीय शक्तियों के साथ साथ जो 1935 अधिनियम की व्याख्या करने और जो अंतर्राज्य विवादों से निपटने के लिए क्या किया गया था, जो संघीय न्यायालय था उसकी स्थापना की गई थी। जो तो थर्ड कथन भी क्या बिल्कुल सही है। इसका मतलब जो इसका आंसर हो गया वो हो गया डी, ऑप्शन नंबर डी, एक दो और तीन, मतलब तीनों सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया गया। दूसरा कथन है, मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की प्राप्ति के लिए 16 अगस्त 1946 से प्रत्यक्ष कार्यवाही का आह्वान किया। आपको बताना है उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन नंबर ए केवल एक, ऑप्शन नंबर बी केवल दो, ऑप्शन नंबर सी एक और दो, ऑप्शन नंबर डी ना तो एक और ना ही दो। क्वेश्चन क्वेश्चन अच्छा है। इसको जो मैं रखती हूँ वो रखती हूँ मीडियम कैटेगरी का क्वेश्चन और इसको मैं रखती हूँ वेरी इंपॉर्टेंट की कैटेगरी। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसका आंसर ध्यान से आप दीजिएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं आखिर इसका आंसर क्या है। पहला कथन देखिए, पहला कथन है मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में पाकिस्तान प्रस्ताव क्या पारित किया गया था। जिसने थोड़ा भी मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा है उसको ये पता होगा कि जो मुस्लिम लीग है के लाहौर अधिवेशन में पाकिस्तान प्रस्ताव क्या किया गया था, पारित किया गया था। तो पहला कथन क्या है, बिल्कुल सही है। ठीक है, अब इस प्रस्ताव में ब्रिटिश भारत के, ठीक है, इस प्रस्ताव में क्या था, ब्रिटिश भारत के ब्रिटिश भारत के उत्तर पश्चिम में जो पूर्वी क्षेत्रों में, ठीक है, कहाँ पे? पूर्वी क्षेत्रों में तथाकथित तौर पर मुसलमानों के लिए क्या स्वतंत्र रियासतों की क्या की थी, मांग की गई थी। और इन इकाइयों में शामिल प्रांतों को, जो इन इकाइयों में शामिल प्रांत थे, उनको क्या स्वायत्ता स्वायत्ता और संप्रभुता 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 युक्त बनाने की क्या की थी, मांग की थी। ठीक है, तो पहला कथन तो क्या है, बिल्कुल सही है। दूसरा कथन देखिए कि मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की प्राप्ति के लिए 16 अगस्त 1946 से प्रत्यक्ष कार्रवाई का आह्वान किया था। तो ये कथन भी क्या है, बिल्कुल सही है। क्यों? कि मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन जो योजना थी उसको क्या ठुकरा दिया था। जो कैबिनेट कैबिनेट मिशन योजना थी उसको क्या कर दिया था, ठुकरा दिया था। ठीक है, ठुकरा दिया था। और पाकिस्तान की प्राप्ति के लिए 16 अगस्त का 16 अगस्त को सीधी कार्रवाई का क्या किया था इन्होंने, आह्वान किया था। इसलिए दूसरा कथन भी क्या है, बिल्कुल सही है। मतलब जो इसका आंसर हो गया वो क्या हो गया, दोनों एक और दो, मतलब C is the correct answer. ठीक है, तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.